अगर आपको भी English आर्टिकल्स पढ़ने में डर लगता है तो आप सही जगह हैं। अगर आप भी English वर्ड्स को रट रट के थक चुके हैं तो आप सही जगह हैं। अगर आपका भी English कट ऑफ आपके ऑफिसर बनने में रोड़ा बन रहा है तो आप सही जगह हैं। मेरा नाम है Ravi Prakash Maurya और आप देखना स्टार्ट कर चुके हैं agri Mantra changing the way of thinking के स्पेशल वोकैब शो का पार्ट थ्री, जिसमें आप एक छोटी सी कहानी से सैकड़ों English वर्ड्स के meaning, uses, roots, parts of speech, mnemonics, synonyms, tones इत्यादि ऐसे सीख जाएंगे कि आप चाह कर भी भूल नहीं पाएंगे। आप क्लर्क से लेकर कलेक्टर तक किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये सीरीज़ आपकी सफलता में चार चांद जरूर लगाएगा। अब आप कॉपी पेन लेकर अपने स्वर्णिम भविष्य की ओर बढ़िए और सेशन को जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिए। तो चलिए आज की कहानी स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा आपका टेस्ट लेते हैं। Rimmi shook her head in exasperation. She finally threw the book across the room in exasperation. Choose the correct meaning of highlighted word. ये जो वर्ड हाईलाइट किया हुआ है ग्रीन कलर में, इसका क्या मीनिंग है, आप कमेंट करके जरूर बताइए। हम इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। चलिए आज की कहानी पर बढ़ते हैं। Precocious toddler. The inquisitive toddler perplexed her mother by asking a variety of queries. The incredibly astute mother decided to make her bambino busy by giving her a very strenuous conundrum. She ripped a world map up into innumerable pieces and gave it to her precocious kid to integrate it. The girl joined the map accurately within 10 minutes and astounded her mother. Glancing at the mother's astonished face, the girl disclosed that she had only joined the cartoon which was printed on the back of map. अब आप वीडियो को एक मिनट पॉज करिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, इस आर्टिकल को समझने की कोशिश कीजिए कि कहानी में क्या कहा गया है। तो चलिए कहानी समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे लिखा है प्रिकॉशियस टोडलर। टोडलर का मतलब होता है ऐसा बच्चा जो अभी जस्ट चलना स्टार्ट कर रहा हो, जिसकी एज अभी दो ढाई साल हो, या मान लीजिए आप छः महीने से लेकर ढाई साल के बीच का बच्चा जो अभी जस्ट चलने की कोशिश कर रहा हो या चलना सीख रहा हो। प्रिकॉशियस मतलब होता है ऐसा बच्चा जो कि गिफ्टेड चाइल्ड है, मतलब जिसका मस्तिष्क का विकास समय से बहुत पहले हो चुका है। उसको हिंदी में हम बोलते हैं बाल प्रौढ़, मतलब बहुत ही जीनियस बच्चा, गिफ्टेड बच्चा। तो हमारी कहानी है एक बच्चे के बारे में जो बहुत ही ज़्यादा जीनियस है। कहानी है the inquisitive toddler perplexed her mother by asking a variety of queries. इसमें इनक्विजिटिव मतलब होता है जिज्ञासु, क्यूरियस बच्चा। टोडलर मतलब बता ही दिया नन्हा बच्चा। परप्लेक्स्ड कर देना मतलब कंफ्यूज कर देना, भ्रमित कर देना।
ठीक है, तो बच्चे ने क्या किया, नन्हे से बच्चे ने, नन्हे से जिज्ञासु बच्चे ने अपनी मम्मी को भ्रमित कर दिया बहुत सारे सवाल पूछ पूछ के, पूछ पूछ के। The inquisitive toddler perplexed her mother by asking a variety of queries. इतने सारे क्वेश्चन पूछे कि मम्मी परेशान हो गई। मम्मी ये, मम्मी वो, फैन कैसे चलता है, पापा क्या करते हैं, फ्लावर्स रेड क्यों होते हैं, मैं बड़ा कब होऊंगा, दुनिया भर के सवाल। अब मम्मी क्या हो गई, परेशान हो गई। आगे देखिए, इनक्रेडिबली मतलब होता है अविश्वसनीय रूप से, जिस पर मतलब विश्वास करना डिफिकल्ट हो। एस्ट्यूट मतलब होता है चतुर, बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान। बेम्बिनो मतलब होता है नन्हा बच्चा, बहुत ही छोटा बच्चा। तो आगे क्या लिखा है, the incredibly, the incredibly astute mother decided to make her bambino busy by giving her a very strenuous conundrum. अब मम्मी ने सोचा ये बच्चा तो भाई मुझे परेशान कर देगा, अब इसको कुछ ऐसा दे दो, कनंड्रम दे दो, मतलब कुछ ऐसी पहेली दे दो जिसमें ये उलझा रहे। एस्ट्यूट मतलब चतुर मम्मी ने अपनी बम्बिनो को, मतलब अपने नन्हे से बच्चे को बिजी करने के लिए उसको एक स्ट्रेनुअस कनंड्रम दे दिया। स्ट्रेनुअस मतलब बहुत ही जोरदार, ऐसा पजल, ऐसा काम जिसमें बहुत ही ज़्यादा मस्तिष्क का यूज हो या बहुत ही ज़्यादा फिजिकल वर्क हो, उसको बोलते हैं स्ट्रेनुअस कनंड्रम, मतलब बहुत ही डिफिकल्ट पहेली। तो अब बच्चे को मम्मी ने क्या किया, एक पहेली देकर उलझाने की कोशिश की। अब मम्मी ने क्या किया, she ripped a world map up into innumerable pieces and gave it to her precocious kid to integrate it. अब मम्मी ने क्या किया, एक वर्ल्ड मैप को फाड़ दिया। She ripped a world map up, ripped up मतलब होता है फाड़ देना, टीयर अप। उसने एक वर्ल्ड मैप को फाड़ दिया। कैसे फाड़ दिया, इन इनन्यूमरेबल पीसेस, इतने सारे पीसेस कर दिए, इतने सारे पीसेस कर दिए कि गिनना मुश्किल हो, मतलब बहुत सारे पीसेस में फाड़ दिया। एंड गेव इट, अब क्या किया, इस फटे हुए वर्ल्ड मैप को दे दिया किसको, to her precocious kid to integrate it. अब अपने जो जन्मजात बुद्धिमान बच्चा है उसको बोला ले बेटा अब इसको तू ज्वाइन करके बता। अब मम्मी सोच रही है बच्चा जो है अब इसमें चार पाँच घंटे बुझा रहेगा, चार पाँच घंटे बिजी रहेगा, अब मैं अपना कुछ काम करूंगी। आगे देखिए, आगे लिखा है एस्टाउंडेड। एस्टाउंडेड मतलब होता है चकित रह जाना। ग्लेंसिंग मतलब होता है तिरछी नज़र से देखना। एस्टाउंडेड मतलब होता है आश्चर्यचकित। एक्चुअली ये दोनों सिनोनिम्स है, एस्टाउंडेड, एस्टोनिश्ड। डिस्क्लोज करना मतलब खुलासा करना, कोई चीज छिपा है तो उसको बता देना। अब आगे की कहानी देखते हैं। The girl join the map accurately within the ten minutes and astounded her mother. अब मम्मी तो सोच रही थी कि बच्चा चार पाँच घंटे लगा रहेगा, कर नहीं पाएगा। अब बच्चे ने क्या किया, मात्र दस मिनट में पूरे वर्ल्ड मैप की ऐसी तैसी कर दी, उसको जोड़ के रख दिया, सारे वर्ल्ड मैप को ज्वाइन कर दिया। अब मम्मी क्या हो गई, चकित हो गई। The girl join the map accurately within ten minute and astounded her mother.
अब देखिए, glancing at the mother face astonished face, glancing at the mother's astonished face, the girl disclosed that she had only joined the cartoon which was printed on the back of map. अब लड़की अपनी मम्मी की तरफ तिरछी नज़रों से देखती है, मम्मी के आश्चर्यचकित फेस को देखती है कि यार मम्मी इतना परेशान है। फिर वो सच्चाई का खुलासा करती है, अरे मम्मी जो आपने ये मैप दिया था ना, मैंने मैप को ज्वाइन नहीं किया, मैप के पिछले साइड में एक कार्टून बना हुआ था, मैंने तो बस उस कार्टून को ज्वाइन कर दिया, जैसे ही कार्टून ज्वाइन हुआ ये मैप ऑटोमेटिकली ज्वाइन हो गया। तो देखिए आजकल के बच्चे कितने जीनियस हो गए हैं। मतलब मम्मी ने उसको बिजी करने के लिए वर्ल्ड मैप को पूरा फाड़ दिया। यहाँ देखिए ये वर्ल्ड मैप के मम्मी ने कितने टुकड़े टुकड़े कर दिए और इस बच्चे ने देखा कि वर्ल्ड मैप के पीछे एक कार्टून बना है, बच्चे ने मात्र कार्टून को ज्वाइन किया और वर्ल्ड मैप ऑटोमेटिक कंप्लीट हो गया। तो आजकल के बच्चे इतने जीनियस हैं। आई थिंक आपको कहानी समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं हम वन बाई वन इनके ठीक से मतलब समझते हैं। तो आज के सेशन का हमारा पहला वर्ड है प्रिकॉशियस। ये प्रिकॉशियस एक एडजेक्टिव है। प्रिकॉशियस मतलब गिफ्टेड चाइल्ड, जो अपने समय से बहुत ही पहले जवान हो गया है, बहुत ही बुद्धिमान हो, जो बचपन से ही टैलेंटेड बच्चा हो, उसको क्या बोलते हैं? प्रिकॉशियस। भगवान श्री कृष्ण के बारे में आपने सुना होगा ना, यशोमती मैया से बोले नंदलाला, राधा क्यों गोरी मैं क्यों काला। इतने कठिन कठिन सवाल जो है मम्मी से पूछ रहे हैं, वो क्या बताएंगे। तो इसका मीनिंग क्या है? बाल प्रौढ़, specially mental development much earlier, इसको बोलते हैं प्रिकॉशियस। प्रिकॉशियस का सिनोनिम्स क्या क्या है? Advanced, forward, ahead, gifted, intelligent, brilliant. अब यहाँ पे देखिए प्रिकॉशियस को हम कैसे याद कर सकते हैं, इसका निमोनिक टेक्निक भी आपको बता रहे हैं। प्रिकॉशियस को दो पार्ट में ब्रेक करिए, प्री प्लस कॉशियस। हम कॉशियस को लिख रहे हैं कॉन्शियस, प्री कॉन्शियस जो पहले से ही बहुत कॉन्शियस हो, प्री मतलब पहले, कॉन्शियस मतलब समझदार, जो पहले से ही हमेशा सचेत रहे, पहले से ही जो समझदार हो जाए, जो प्री कॉन्शियस हो। Pre conscious people are precocious, हम ऐसे बोल सकते हैं। जो पहले से ही कॉन्शियस हो जाए उसको क्या बोलेंगे? प्रीकॉशियस बोलेंगे। आगे देखिए, the music teacher was surprise to see the precocious toddler correctly playing the violin. ये जो म्यूजिक टीचर है ये देख करके हैरान रह जाती हैं कि ये बच्चा कितने अच्छे से म्यूजिक बजा रहा है, इतनी कम एज में कैसे म्यूजिक बजा रहा है, ये देख करके उसकी टीचर हैरान रह जाती हैं। देखिए किसी भी वर्ड्स को याद करने के कुछ तरीके होते हैं। या हम पहले उनके करेक्ट मीनिंग को जानें, उसके पार्ट्स ऑफ स्पीच को जानें, उससे रिलेटेड सारे वर्ड्स को जान लें ताकि सारे वर्ड्स हमें एक ही बार में याद हो जाए, बार बार परिश्रम ना करना पड़े। उसका करेक्ट सेंटेंस में यूज जान लें ताकि हम उसको वाक्य में प्रयोग कर सकें। साथ में ही उसके हम कुछ रूट्स और निमोनिक को जानें। इतना जानने से हम वर्ड के बारे में ठीक तरह से परख पाएंगे, वर्ड्स को हम अच्छे से जान पाएंगे और हमेशा हमें ये वर्ड्स याद रहेगा। अब आपसे एक सवाल है कि ये प्रिकॉशियस वर्ड का टोन क्या है, इसका टोन हम पॉजिटिव लेंगे या निगेटिव लेंगे। कहने का मतलब अगर कोई बच्चा जन्म से पहले ही बहुत ही बुद्धिमान हो तो क्या उस बच्चे के लिए अच्छा है या उसके माता पिता के लिए अच्छा है या बुरा है, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं।
चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। अगला है टोडलर। टोडलर वर्ड एक नाउन है। टोडलर मतलब होता है a young child who just beginning to walk, ऐसा बच्चा जो जस्ट अभी चलना ही स्टार्ट कर रहा हो उसको टोडलर बोलते हैं। टोडलर वर्ड देखिए मिला है टोडल में ई आर लगा के टोडलर बना है। जैसे गार्डन होता है, गार्डन में ई आर लगा देते हैं तो गार्डनर हो जाता है। गार्डन मतलब बाग बगीचा, अब गार्डनर मतलब माली जो बाग बगीचे की रखवाली करता हो। जैसे फॉरेन, फॉरेन मतलब विदेश, फॉरेनर कर दिए तो जो फॉरेन गया हो। जैसे लव होता है, लव मतलब होता है प्यार, लवर मतलब प्यार करने वाला। जैसे ट्रेवल, ट्रेवल मतलब जो यात्रा, यात्रा होता है, और ट्रेवलर मतलब यात्रा करने वाला। उसी तरह से जो वर्ड है टोडल, टोडल का मतलब होता है लड़खड़ा के चलना। जब कोई बच्चा स्टार्ट करता है चलना तो लड़खड़ा लड़खड़ा के चलता है, इसको देखिए तो उसको बोलते हैं लड़खड़ा कर चलना। अब हमने इसमें ई आर लगा दिया तो ये हो गया टोडलर, ऐसा बच्चा जो लड़खड़ा के चल रहा हो, लड़खड़ा कर चलने वाला मतलब नन्हा बच्चा। ठीक है, I think आपको क्लियर हो गया होगा। तो इसके सिनोनिम्स क्या हैं? इसके सिनोनिम्स हैं tot, bambino, child, tyke, pre schooler, infant. Pre schooler मतलब जो अभी स्कूल नहीं जा रहा है, प्री स्कूलर स्कूल से पहले का पेज। ये सारे इसके सिनोनिम्स हैं। अब इसका यूज देखते हैं। The toddler try to walk, the toddler try to walk but kept falling down. अब जो बच्चा है, टोडलर है, ये वॉक करने की कोशिश करता है लेकिन बार बार गिर जाता है। जब नन्हे बच्चे चलना स्टार्ट करते हैं तो आपने देखा होगा वो कैसे गिरते पड़ते रहते हैं। आप, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है इनक्विजिटिव। इनक्विजिटिव भी क्या है? एडजेक्टिव वर्ड है। तो इनक्विजिटिव का मतलब होता है जिज्ञासु बच्चा, ऐसे लोग जिनको बहुत सारे जो क्वेश्चनिंग करते हो, जिनके अंदर हर चीज़ जानने की जिज्ञासा हो, उनको बोलते हैं इनक्विजिटिव। इनक्विजिटिव मतलब होता है having an interest in learning things. ऐसे लोग जिनको चीज़ें जानने में बहुत ही जिज्ञासा रहती हो, हर चीज़ जानना चाहते हो। जैसे इनक्विजिटिव को हम ब्रेक करते हैं इन क्विज, तो यहाँ पे एक वर्ड है क्विज। क्विज का हमने स्पेलिंग आपका गलत ना हो इसलिए क्यू यू आई जेड नहीं लिखा है, क्विज ही लिख दिया है। क्विज मतलब आपको पता है ना, क्विज कंपटीशन। तो क्विज में जो जिज्ञासु बच्चे हैं वही तो जाएंगे, जो हर चीज़ जानने की इच्छा रखेंगे वही तो क्विज में जाएंगे। इसलिए हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल भी लिखा है, the contestants of quiz are very inquisitive. जो क्विज के कंटेस्टेंट थे वो बहुत ही इनक्विजिटिव थे, बहुत ही जिज्ञासु थे, उनको हर चीज़ जानने की इच्छा लगी रहती थी। तो चलिए इसके सिनोनिम्स देखते हैं। इसके सिनोनिम्स है क्यूरियस, क्वेश्चनिंग। क्यूरियस मतलब जिज्ञासु, क्वेश्चनिंग मतलब जो बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन करे। इंक्वायरिंग इन जनरली ये पुलिस, पुलिस के लिए यूज होता है कि पुलिस ने इंक्वायर किया, ये किया। देन है पीरिंग, प्राइंग। पीरिंग आपका जो वर्ड है इंटरनेट से रिलेटेड है, वहाँ पे यूज होता है। प्राइंग होता है कि अगर कोई बच्चा है या कोई है जो किसी के पर्सनल अफेयर में ज़्यादा इंटरेस्टेड है, यार उसकी लाइफ में क्या चल रहा है, उसके लिए हम प्राइंग वर्ड यूज करेंगे। इंटरेस्टेड तो नॉर्मल सा वर्ड है।
तो ये सारे वर्ड्स इसके सिनोनिम्स हैं। बट आप ध्यान रखिएगा कि कोई भी दो वर्ड कभी भी सिनोनिम्स नहीं हो सकते, उनके मीनिंग में ज़रूर थोड़ा बहुत अंतर होगा। जैसे हम आपको एग्जाम्पल देते हैं, पानी और जल दोनों ही सिनोनिम्स हैं, बट इनका एग्जैक्ट एक ही मतलब नहीं होगा। जैसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि वह मुझे देखते ही पानी पानी हो गया, मतलब वह मुझे देखते ही शर्मसार हो गया, लज्जित हो गया। अब हम बोलते हैं कि वह मुझे देखते ही जल जल हो गया। अब यहाँ पे जल जल का तो कोई मतलब आ नहीं रहा है। तो हमेशा दो वर्ड्स पूरी तरह से सिनोनिम्स नहीं होते हैं, उनके यूज़ थोड़े थोड़े अलग होते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है the mother has given an inquisitive look to her daughter when she arrived late. अब जब उसकी लड़की लेट से आती है तो मम्मी उसकी तरफ इनक्विजिटिव लुक देती है, मतलब उसको देखती है। यहाँ पे देखने का मतलब क्या है, इनक्विजिटिव लुक का मतलब क्या है, एक क्वेश्चनिंग लुक, उससे पूछना चाहती है भाई तुम इतना लेट कहाँ हो गई, कहाँ पे थी इतना देर, क्यों लेट हो गया आने में। हमारा नेक्स्ट वर्ड है परप्लेक्स्ड। परप्लेक्स्ड एक एडजेक्टिव है। परप्लेक्स्ड का मतलब होता है भ्रमित हो जाना, कंफ्यूज हो जाना, because something is very difficult to understand. कोई ऐसा काम है जिसको आप समझ नहीं पा रहे हैं, वो आपके लिए समझना बहुत ही कठिन है, तो उसको बोलते हैं परप्लेक्स्ड। जैसे यहाँ पे इस लड़की को पता नहीं क्या हो गया, कोई डिजीज़ है और ये डॉक्टर बहुत दिन से परेशान है, समझ नहीं पा रहे हैं कि इसको क्या हुआ है, तो इसको क्या बोलेंगे, perplexed. The disease has continued to perplex the doctor. Disease continue बढ़ता जा रहा है, इससे जो है डॉक्टर क्या है, चिंतित है। A complex question of algebra has perplex the teacher. जो अलजेब्रा का कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है वो टीचर को क्या कर दिया, कंफ्यूज कर दिया, और टीचर उसको सॉल्व नहीं कर पा रहा है। यहाँ पे देखिए जो परप्लेक्स वर्ड है इसकी राइमिंग होती है कॉम्प्लेक्स से, तो इसको हम ऐसे याद कर सकते हैं, the complex situation always perplex the people. जो कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है वह लोगों को क्या कर देती है, परप्लेक्स कर देती हैं, कंफ्यूज कर देती हैं। आइए इसके सिनोनिम्स की तरफ बढ़ते हैं। तो इसके सिनोनिम्स हैं puzzled, confused, stumped, baffled, bewildered, bemused, mystified. ये सारे वर्ड्स किसी न किसी एग्जाम्स में पूछे गए हैं, सारे ही बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड हैं, इसलिए आप वीडियो को पॉज करके एक बार और देख सकते हैं। Puzzled, confused, stumped, baffled, bemused, mystified, bewildered, ये सारे वर्ड्स क्या हैं, परप्लेक्स के सिनोनिम्स हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट चाहें तो ले सकते हैं। तो चलिए हम अपने अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। ये है इनक्रेडिबली। इनक्रेडिबली जो है एडवर्ब की तरह यूज होता है। जनरली अगर किसी वर्ड के लास्ट में एल वाई आ जाता है तो वह एडवर्ब की तरह यूज होता है, ऐसा हमेशा नहीं होता है, बट 95% केसेस में ऐसा होता है। तो यहाँ पे इनक्रेडिबली में देखिए तो एक वर्ड आया क्रीड। क्रीड मतलब होता है भरोसा, विश्वास। तो यहाँ पे देखिए क्रीड मतलब होता है बिलीव, ठीक है। तो जैसे हमारा हो गया क्रीड, क्रीड मतलब हो गया विश्वास, और एबल मतलब जिस पर विश्वास किया जा सके। अब अगर इन लगा देते हैं तो ये वर्ड क्या हो जाता है, अपोजिट सेंस देने लगता है।
जैसे करेक्ट मतलब सही, इनकरेक्ट मतलब गलत, तो इन लगा के वर्ड्स की मीनिंग को बदला जा सकता है, अपोजिट किया जा सकता है। तो क्रेडिबल मतलब जिस पे विश्वास किया जा सके, मतलब टू बी बिलीव्ड, और इनक्रेडिबल मतलब जिस पे विश्वास करना मुश्किल हो, अविश्वसनीय। इनक्रेडिबल मतलब अविश्वसनीय। सिमिलरली यहाँ पे देखिए क्रीड मतलब हो गया विश्वास। अब इसमें O L O U S लगा के बना दिए हमने क्रेडुलस। क्रेडुलस मतलब टू इजिली बिलीविंग समथिंग, जो ऐसा है कि जो आसानी से किसी चीज़ पे विश्वास कर ले। जैसे हम बोल सकते हैं कि Indian womens are very credulous, India की जो महिलाएं हैं जल, बहुत ही जल्दी विश्वास कर लेती हैं, इसलिए वो अंधविश्वास आडंबर में पड़ जाती हैं। ठीक है, अगला है इनक्रेडुलस। इनक्रेडुलस मतलब जो किसी भी चीज़ को जल्दी विश्वास ना करे। क्रेडुलस मतलब जो जल्दी से विश्वास कर ले, इन लगा के अपोजिट कर लिए इनक्रेडुलस। देखिए क्रेडिबल, क्रेडिबल में भी क्रेड आ गया, क्रेड मतलब विश्वास, आई बी एल ए लगा के हो गया क्रेडिबल, जो आसानी से विश्वास कर ले। क्रीडो, क्रीडो क्या होता है, यहाँ पे भी क्रीड वर्ड आ गया। क्रीडो मतलब होता है स्टेटमेंट ऑफ बिलीफ, विश्वास से रिलेटेड है। अगला है credibility, the quality of being believable. तो अब आप समझ लीजिए कि एक वर्ड अगर आपको क्रीड का मतलब पता है, आपने इस रूट को पकड़ लिया और आपको थोड़ा सा प्रीफिक्स और सफिक्स की जानकारी है, तो आप बहुत सारे वर्ड्स के मीनिंग ऐसे ही क्रैक कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे था इनक्रेडिबली, इनक्रेडिबली मतलब एक्सट्रीमली हार्ड टू बिलीव, ऐसा चीज़ जिस पे विश्वास करना बहुत ही डिफिकल्ट हो। जैसे हम इंडिया के बारे में बोलते हैं ना कि इंडिया हमारा इतना बड़ा कंट्री है, इसमें इतने सारे लैंग्वेजेस हैं, इतने सारे रिलीजन्स के लोग रहते हैं, इतने सारे धर्म हैं, सब कुछ है, इतना सारा मजहब है, उसके बाद भी इंडिया के लोग यूनाइटेड होकर रहते हैं, ये बात विश्वास करना बहुत ही डिफिकल्ट है। जैसे यहाँ पे हमने लिखा है India is so incredible and full of colour. India क्या है, पूरा फुल ऑफ कलर है और अविश्वसनीय भारत है, क्योंकि यहाँ पे इतने वैरायटी के लोग रहते हैं। अगला एग्जाम्पल देखिए, incredibly no one was hurt in the accident. कह रहा है कि एक्सीडेंट तो बहुत बड़ा था, एक्सीडेंट हुआ, बट उसमें किसी को भी थोड़ा भी हर्ट नहीं हुआ, यह क्या है, इनक्रेडिबल है, अविश्वसनीय है। इसके सिनोनिम्स देखिए, unbelievably, fabulously, amazingly, astonishingly, itchingly, enormously, ये सारी चीज़ें क्या हैं, इसके सिनोनिम्स हैं, तो आप इसको याद कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। हमारा अगला वर्ड है एस्ट्यूट। एस्ट्यूट एक एडजेक्टिव तरह यूज होता है। एस्ट्यूट का मतलब होता है चतुर, बहुत ही ज़्यादा जीनियस। तो एस्ट्यूट मतलब होता है understand a situation quickly and take advantage of it. ऐसा व्यक्ति जो किसी भी सिचुएशन को बहुत जल्दी समझ जाए और उससे फ़ायदा उठा ले। जैसे उसकी और लड़का क्या था, उसकी मम्मी को परेशान कर रहा था क्वेश्चन पूछ पूछ करके, तो मम्मी ने सोचा ऐसा काम बच्चे को दो जिससे उसका माइंड डेवलपमेंट भी हो और बच्चा थोड़ा समय तक उलझा भी रहे और वो भी फ्री होकर कुछ काम कर सके। चलिए इसके सिनोनिम्स देखते हैं। इसके सिनोनिम्स हैं सगेसियस, Ingenious, shrewd, artful, crafty, brilliant, ये सारे जो हैं एस्ट्यूट के सिनोनिम्स हैं। जैसे सगेसियस को हम याद कर सकते हैं, सगेसियस पीपल ईट साग, जो भी सगेसियस लोग हैं वो साग खाते हैं, बुद्धिमान लोग साग खाते हैं। आर्टफुल आपको सुना ही होगा, आर्टफुल बहुत ही धूर्त आदमी के लिए यूज होता है। क्राफ्टी, ये सारे क्या हैं, इसके सिनोनिम्स हैं। जैसे यहाँ पे देखो एस्ट्यूट को हम ब्रेक करते हैं, A S T U, stupid, stupid होता है ना, S T U P I D, तो यहाँ पे है ए स्टूपिड। तो देखिए किसी भी वर्ड के आगे अगर जनरली ए लग जाता है तो उसका मीनिंग अपोजिट हो जाता है। जैसे थीस्ट होता है, थीस्ट मतलब ईश्वरवादी, जो ईश्वर में विश्वास रखे। अब हम उसके आगे ए वर्ड लगा दिए तो क्या होगा, अथीस्ट। अथीस्ट मतलब जो ईश्वर को नहीं मानता हो। ऐसे यहाँ पे है ए और plus stupid, S T U P I D समझिए, ए एस टी यू मतलब कि कोई मूर्ख नहीं है, और स्टूपिड मतलब जो मूर्ख नहीं है। जब मूर्ख नहीं है तो क्या होगा, विद्वान होगा। तो अगला दिया he made a series of astute business decision. जैसे ये लड़की है, ये बहुत सारे ऐसे ऐसे बिजनेस डिसीजन ले रही है कि जिससे इन लोगों को पता चला यार बहुत ही जीनियस लड़की है। तो हमारा अगला वर्ड है स्ट्रेनुअस। स्ट्रेनुअस एक क्या है, एडजेक्टिव है। स्ट्रेनुअस मतलब होता है जोरदार, ऐसा काम जिसमें बहुत ही ज़्यादा फिजिकल या मेंटल एफर्ट की ज़रूरत लगे, requiring a great physical और मेंटल एफर्ट। इसके देखिए सिनोनिम्स क्या हैं, arduous, forceful, straining, formidable, taxing, challenging, exacting. यहाँ पे देखिए ये शिल्पा शेट्टी है, कैसे एक्सरसाइज कर रही है, पूरे शरीर को ब्रेक कर दिया इन्होंने। तो ये क्या है, स्ट्रेनुअस एक्सरसाइज है। His doctor advise him not to do any strenuous exercise. उसके डॉक्टर ने बताया कि भाई तू कोई भी स्ट्रेनुअस एक्सरसाइज मत कर, कोई भी ऐसा एक्सरसाइज मत कर जिसमें बहुत ही ज़्यादा फिजिकल या मेंटल एफर्ट की ज़रूरत पड़े। अब यहाँ पे स्ट्रेनुअस वर्ड को देखिए, यहाँ पे लिखा है स्ट्रेन प्लस वस। यहाँ पे स्ट्रेन मतलब आपको समझ ही आ रहा है, स्ट्रेन मतलब जिसमें बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगे। स्ट्रेन वर्ड भी स्ट्रेंथ से रिलेटेड है, ऐसा काम जिसमें स्ट्रेंथ की ज़रूरत हो, ऐसा काम जिसमें स्ट्रेन हो, उसको क्या बोलेंगे, स्ट्रेनुअस बोलेंगे। इस तरह से आप इस वर्ड को याद कर सकते हैं। आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब अगली स्लाइड पे बढ़ते हैं। हमारा अगला वर्ड है कनंड्रम। बहुत ही अच्छा वर्ड है कनंड्रम। कनंड्रम मतलब होता है पहेली, अ कंफ्यूजिंग और डिफिकल्ट प्रॉब्लम, ऐसा प्रॉब्लम जो बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो उसको बोलेंगे कनंड्रम। अब कनंड्रम में से एक वर्ड निकाल लेते हैं ड्रम। कनंड्रम से क्या निकाल लिया, ड्रम। अब हम पूछ रहे हैं भैया ये बताओ इस ड्रम के अंदर कौन है, कन अन ड्रम, ड्रम के अंदर कौन है ये बताओ। अब ड्रम के अंदर कौन है ये भैया हम कैसे बता सकते हैं, तो ये हमारे लिए बहुत ही डिफिकल्ट टास्क हुआ। जैसे इसमें लिखा है finding a perfect outfit to attend a marriage is a biggest conundrum for girl. अब लड़कियां जब रेडी होती हैं किसी पार्टी में जाने के लिए, किसी मैरिज में जाने के लिए, तो बहुत सारे ड्रेस हैं। अब इसमें से कौन सा चूज़ करें कि लोग उसे ही देखते रहें, ऐसे क्या है उसके लिए बहुत ही बड़ा कनंड्रम है। ऐसा चीज़ जो उसके फ्रेंड के पास ना हो, पार्टी में अकेले ही दिखाई दे, क्या है, बहुत ही बड़ा कनंड्रम है।
इसके बहुत सारे सिनोनिम्स हैं, जैसे रिडल, इनिग्मा तो बहुत बार एसएससी सीजीएल के एग्जाम में पूछा है और बैंकिंग में भी पूछा है। Brain teaser, quandary, stumpler, cruncher, confusion, puzzle, ये सारे कनंड्रम के क्या हैं, सिनोनिम्स हैं। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। हमारा नेक्स्ट वर्ड है रिप अप। रिप अप मतलब होता है टू डिस्ट्रॉय बाय टीयरिंग। जैसे हम कागज को इतना फाड़ दें, इतना फाड़ दें कि वो पूरी तरह से नष्ट हो जाए। किसी चीज़ को फाड़ें इसलिए कि वो पूरा तरह से खत्म हो जाए, नष्ट हो जाए, तो उसको बोलते हैं रिप अप। रिप अप वर्ड को ब्रेक करिए तो यहाँ पे हो रहा है R I P. R I P आप सबको पता है, रेस्ट इन पीस। जब कोई आदमी मर जाता है, किसी की डेथ हो जाती है, तो उसको बोलते हैं रेस्ट इन पीस। तो यहाँ पे आर आई पी वर्ड है, तो आर आई पी से आप आसानी से समझ सकते हैं कि इतना ज़्यादा फाड़ दिया, इतना ज़्यादा डिस्ट्रॉय कर दिया कि अब वो ऊपर ही चला गया, रिप आर आई पी आप अब खत्म हो गया पूरी तरह से, ठीक है। तो रिप अप का मतलब होता है pull apart, tear up, shred, shear, disintegrate, shatter. इसमें लिखा है he ripped a letter up into tiny pieces. उसने लेटर को बहुत ही छोटे छोटे टुकड़ों में बांट दिया। ये छोटे छोटे टुकड़े तब करते हैं, इतना छोटा कर देते हैं कि वो चीज़ पूरी तरह से नष्ट हो जाए। चलिए अगले वर्ड पे चलते हैं। हमारा अगला वर्ड है इननंबरेबल। इननंबरेबल में एक वर्ड है नंबर। अब इसके बाद हमने लगा दिया एबल, तो ये हो गया एडजेक्टिव। नंबरेबल मतलब कि जिसकी गिनती की जा सके। अब यहाँ पे हमने पहले ही बताया था इन वर्ड आ गया, इन वर्ड आने से उसका मीनिंग क्या होता है, अपोजिट हो जाता है। जैसे मान लो नंबरेबल मतलब जिनकी गिनती हो सके, इननंबरेबल मतलब जिसकी गिनती ना हो सके। जैसे करेक्ट मतलब सही, इनकरेक्ट मतलब गलत। बट इननंबरेबल वर्ड ऐसा नहीं है कि जिसकी गिनती ना हो सके उसके लिए यूज करते हैं। अगर किसी भी चीज़ का बहुत सारा पार्ट हो गया तो उसको हम इननंबरेबल बोलते हैं। Too many to be counted, इतना सारा पीस हो गया जिसको काउंट करना बहुत ही मुश्किल हो। ये हाइपरबोलिकली यूज करते हैं, अतिशयोक्ति में यूज करते हैं। एक्चुअली में ऐसा कुछ भी जल्दी नहीं होता है कि इतना आपने पीस कर दिया या ऐसा कुछ कर दिया कि जिसको काउंट करना बहुत ही डिफिकल्ट हो। ऐसा तो है नहीं कि इम्पॉसिबल हो जाएगा, काउंट करना चाहेंगे तो काउंट हो ही जाएगा, बट इतना सारा हो कि काउंट करने में थोड़ी डिफिकल्टी हो तो वहाँ पे हम इननंबरेबल वर्ड का यूज़ करेंगे। There are innumerable error in the book. Book में इतने सारे इतने सारे एरर हैं कि समझ लो काउंट करने में दिक्कत आ रही है, कितने एरर हैं। इननंबरेबल, अनगिनत गलतियां हैं। बट अनगिनत गलतियां मतलब ऐसा है कि बहुत सारे एरर हैं, ऐसा नहीं कि इम्पॉसिबल है काउंट करना। इसके सिनोनिम्स क्या हैं? Countless, numerous, manifold, multifarious, numberless, infinite, ये सारे इसके क्या हैं, सिनोनिम्स हैं। आई थिंक आपको ये वर्ड समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। हमारा अगला वर्ड है इंटीग्रेट। इंटीग्रेट वर्ब की तरह यूज होता है। इंटीग्रेट आप सबको पता है, सिंपल सा वर्ड है, combine one thing with other to form a whole, एकीकृत करना, किसी चीज को ज्वाइन करना। जैसे हमारे यहाँ पे लिखा है the car design successfully integrate the art and technology. जो हमारे एक कार डिजाइन है ये आर्ट और टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट कर रहा है। देखिए यहाँ पे कितना आर्ट, आर्ट भी यूज हुआ है, कितना अच्छा डिजाइन है, और टेक्नोलॉजी भी यूज हुआ है, ये अपने आप ऊपर ऊपर हो जाएगा, आराम से ऊपर से बैठो खोल दो, कितना बढ़िया डिजाइन है। इसके सिनोनिम्स क्या क्या हैं? Amalgamate, merge, unite, coalesce, consolidate, join, ये सारे इंटीग्रेट के सिनोनिम्स हैं।
हमारे नेक्स्ट स्लाइड है एस्टाउंडेड। एस्टाउंडेड एक एडजेक्टिव। एस्टाउंडेड का मतलब होता है मुंह खुला का खुला रह जाना, चकित रह जाना, भौचक्का रह जाना। एस्टाउंडेड मतलब बहुत ही ज़्यादा वंडर होना, ग्रेट सरप्राइज और वंडर। इसको देखो एस्टाउंडेड में लिखा है, हम थोड़ा ब्रेक करते हैं वर्ड को, ए साउंडेड, ठीक है कि नहीं, ए साउंडेड। अगर मान लो आ हमारे मुंह से निकला, आ की साउंड निकली, मतलब हमारा मुंह खुला का खुला रह गया। ए साउंड अगर निकल रहा है इसका मतलब मुंह खुला का खुला रह गया। ऐसे आप इसको याद कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है everyone was astounded to see the movement of legs of a patient who was declared dead by the doctor. मान लो कोई पेशेंट है जिसको डॉक्टर ने डिक्लेयर कर दिया बेटा अब तू तो गया, तू मर चुका है। अब उसके बाद उसके लेग में मोमेंट होने लगे तो लोग क्या समझेंगे, डर जाएंगे कहीं ये भूत ऊत तो नहीं है। इसके सिनोनिम्स क्या क्या हैं, astounded, amazed, stunned, stupefied, startled, dumbfounded, staggered, ये सारे क्या हैं इसके सिनोनिम्स हैं। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले लें। हमारा अगला वर्ड है ग्लैंसिंग। ग्लैंसिंग मतलब क्या होता है, तिरछी नज़र से देखना, यह है ग्लैंसिंग। स्ट्राइकिंग समवन और समथिंग एट एन एंगल क्विकली, बहुत ही झटके से तिरछी नज़र से देखने को क्या बोलते हैं, ग्लैंसिंग। जैसे लिखा है glancing at the watch she told him the time, उसने अपनी तिरछी नज़र से अपनी घड़ी पे देखा और उसने क्या बताया, टाइम बताया, इतना टाइम हो रहा है। The couples were glancing at each other in the park, जो कपल थे एक दूसरे की तरफ तिरछी नज़रों से पार्क में बैठ के देख रहे थे। इसके सिनोनिम्स देखो क्या क्या है, peeking, peeping, glimpsing, colliding, striking, ये सारे इसके सिनोनिम्स हैं। हमारा अगला वर्ड है डिस्क्लोज। देखिए डिस्क्लोज का मतलब होता है प्रकट कर देना, to make known that is surprising और व्हाट इज प्रीवियसली सेक्रेट। अगर मान लो कोई चीज़ रहस्य है, कोई चीज़ किसी को पता नहीं है, ज्ञात नहीं है, और अगर आप उसके बारे में बता देते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, डिस्क्लोज करना। यहाँ पे देखिए डिस्क्लोज में दो वर्ड हैं, डिस और क्लोज। क्लोज मतलब बंद, जो चीज़ अभी छिपा छिपा हुआ है, अब डिस लगा दिया आपने तो ये उल्टा हो गया, डिस्क्लोज मतलब अब वो छिपा नहीं रहा, आपने उसका जो है प्रकट कर दिया, उसको बता दिया सबको, ये हो गया डिस्क्लोज। इसका सिनोनिम्स क्या है, divulge, reveal, unveil, let out, babble, unfold, ये सारे क्या हैं इसके सिनोनिम्स हैं। इसका यूज देखते हैं, the journalist refuse to disclose her sources to police. जो जर्नलिस्ट है ये, इससे पुलिस ने बोला भाई ये बताओ सारे इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिले तुम्हें, तो इसने रिफ्यूज़ कर दिया, नहीं भाई हम ये आपको डिस्क्लोज नहीं कर सकते, ये हमारा पेशा है, हमारा प्रोफेशन है, हम आपको ये नहीं बता सकते, हम डिस्क्लोज नहीं कर सकते कि हमें इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिल रही है। आई थिंक हमारे इस सेशन की लास्ट स्लाइड का ये लास्ट वर्ड भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you very much to all of you. अगर आप लोगों को सेशन पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें। अगर किसी और भी टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने वीडियो का पार्ट वन, पार्ट टू नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसे ज़रूर देखें। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि मेरा शेड्यूल थोड़ा बिजी चल रहा है तो वीडियो थोड़ी लेट हो सकती है। आप लोगों का प्यार और विश्वास रखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद।